शुभ, अति शुभ, आनंदमय समय की शुरुआत एक जनवरी से हो रही है आपके जीवन में। क्यों हो रही है इसका प्रमाण दूंगा और किन लोगों को शुभ समय में लाभ नहीं मिलेगा ये भी बताऊंगा और उपाय भी बताऊंगा। तो सब कुछ जानना है, सुनना है तो पूरा वीडियो देखिए। तुला राशि की हम बात कर रहे हैं। शुभ घड़ी आई रे आई, बधाई हो बधाई। आपको बहुत बहुत बधाई, आपके जीवन में शुभ घड़ी आ गई। जो दुख थे, जो तकलीफें थी, जो परेशानियां थी वो गई, शुभ घड़ी आ गई। आपकी जो घड़ी बंद हो गई थी, आपकी जो किस्मत की घड़ी में, में जो ताला लग गया था वो खुल गया है। अब दुर्भाग्य गया, सौभाग्य आया और आपको भाग्यशाली बना रहा है जनवरी 2024। बहुत रो लिया, बहुत पछता लिया, बहुत कह लिया, बहुत सुन लिया, अब अच्छे वक्त को एंजॉय करने का वक्त आया है। ध्यान से देखिए इस गोचर कुंडली को। गुरुदेव देवगुरु बृहस्पति, जिनके पास सब कुछ है, धन है, दौलत है, पैसा है, डॉलर है, देश विदेश की यात्रा है, शिक्षा है, ज्ञान है, विज्ञान है, अध्यात्म है। ये एक ऐसा ग्रह है जिसके पास सब कुछ है, वो ग्रह वक्री हो गया। उसके पास देने को, को बहुत कुछ है लेकिन वो दे नहीं पा रहा। उसके हाथों को बांध दिया था 2023 ने, लेकिन कब तक बांधोगे शुभ समय को? शुभ समय तो कभी ना कभी सारे बंधन तोड़ कर आएगा और 1 जनवरी से बंधन टूट चुके हैं। अब खुशियों का सैलाब आने वाला है। देवगुरु बृहस्पति मार्गी हो गए हैं। आपकी किस्मत की बंद घड़ी अब चलने लगी है। गुरु सप्तम भाव में बैठे हैं, केंद्र भाव में बैठे हैं, मित्र की राशि में बैठे हैं, बलवान हैं। वैसे तो गुरु आपके अष्टम और पराक्रम भाव के स्वामी हैं। पराक्रम यानी ताकत के स्वामी हैं, हिम्मत के स्वामी हैं। आलस था 2023 में, अब आलस खत्म हो जाएगा। आपके व्यापार में अब शुभ समय आने वाला है। अब आपका व्यापार जबरदस्त तेजी से आगे बढ़ने वाला है। अब आपका परिवार खुशियों को लेने वाला है। शुभ घड़ी आ गई है जनवरी 2024। वैवाहिक जीवन में, पार्टनरशिप में जो परेशानियां थी वो अंत हैं। अब सब कुछ बढ़िया आने वाला है। आपके जो हाथ बंधे हुए थे अब वो स्वतंत्र हो गए, खुल गए। पति पत्नी के बीच में लड़ाई थी, पति पत्नी के बीच में झगड़े थे, कोर्ट कचहरी में बात चली गई थी। अब थोड़ा सा वक्त दीजिए, जो लड़ाई थी वो प्यार में बदल जाएगी। और जिन लोगों का कोई कोर्ट का फैसला आना था, बड़े दिनों से रुका हुआ था, जज साहब सिग्नेचर नहीं कर रहे थे, तो वो भी अब फैसला भी फटाफट आ जाएगा शादीशुदा मामले में।
अब आपकी ज़िंदगी में सुधार होगा, अब आपकी ज़िंदगी एक बढ़िया तरफ बढ़ेगी, जहां पर सब कुछ बढ़िया होगा, जहां पर गड़बड़ नहीं है। आपका बिखरता हुआ परिवार, आपका रोता हुआ परिवार, उसके चेहरे पर मुस्कुराहट लेकर आ रहे हैं देवगुरु बृहस्पति। पुराने पड़े हुए काम, पुराने फैसले जो आपको अटका रहे थे, जो आपको नुकसान करा रहे थे, अब वहां पर आपकी सुनवाई होगी, वहां पर आपकी बात मानी जाएगी, आप सही निर्णय ले पाएंगे। सातवां घर साझेदारी का है, व्यवसाय का है। हर तरीके की साझेदारी अब आपकी अच्छे शुभ परिणाम देगी। व्यवसाय में अच्छे ऑर्डर मिलेंगे, अपने व्यवसाय को दुनिया तक पहुंचा देंगे आप, यानी खूब सारे लोगों तक आपका व्यवसाय पहुंचेगा और आप सफल पे सफल होते चले जाएंगे। जो भी लोग शादीशुदा हैं उनका जीवन साथी उनको पूरा सहयोग करेगा या करेगी। जो लोग शादीशुदा हैं अब सिर्फ पति नहीं पत्नी भी कमाएंगी और दोनों मिलकर अपने परिवार को बढ़िया तरीके से चलाएंगे। पत्नी की तरफ से, पति की तरफ से कोई शिकायत नहीं रहेगी। गुरु आपको तरक्की दे रहे हैं, संतान का सुख भी दे रहे हैं। धार्मिक कार्यों में आप शामिल होंगे, पूजा पाठ करेंगे, कहीं मंदिर वगैरह या अच्छी जगह पर घूमने जाएंगे। अब आपके कर्जे उतरेंगे, अब आपकी बीमारियां धीरे धीरे सही होती हुई नजर आएंगी। नौकरी में तरक्की, व्यापार में बड़ा पद आपको मिलने वाला है, ऊंचे पद मिलने वाले हैं, धन का सही निवेश होगा, योग्यता के अनुसार पोजीशन और पैसा मिलेगा, प्रदेश में जायदाद बनेगी, आप अमीर जरूर बनेंगे, हर हाल में बनेंगे, सेहत भी बढ़िया रहेगी, नौकरी में बड़ा और उच्च पद मिलेगा, कुंवारों के घर में ढोल बजेंगे, बच्चों की पढ़ाई लिखाई शानदार होगी, कम वक्त में बड़ा से बड़ा काम करके बड़ा नाम कमाने वाले होंगे। पत्नी की सलाह से जो काम करेंगे उस पर डबल सफलता मिलेगी। उधार पैसे जो दिए थे वो वापस चले आएंगे। दिमाग से सही वक्त में सही निर्णय लेकर बढ़िया काम करेंगे, कठिन से कठिन विषयों में सफलता हासिल करेंगे। संचार, तकनीक, सोशल मीडिया, इंटरनेट का सहारा लेकर दुनिया में अपने आप को फैला देंगे। आपका काम फैलेगा, आपके काम की चर्चाएं होंगी। अब आप रुकने वाले नहीं हैं। धार्मिक होंगे, उच्च सोच के मालिक होंगे, समाज में काम की वजह से पहचाने जाएंगे। एक गुडविल बनने वाली है, जो बदनामी थी वो हटने वाली है, गुड लक अब आने वाला है, नाम को सही पहचान मिलने वाली है। पढ़ाई लिखाई बढ़िया है, सरकार से लाभ प्राप्ति बढ़िया है, कम वक्त में बड़ी सफलता मिलना ये बढ़िया है। निर्धारित समय में, तय किए हुए समय में सफलता मिलेगी। अब सफलता के लिए दिन, महीने, साल इंतजार नहीं करना पड़ेगा। अब आपने जो तय किया है, जो लक्ष्य बनाया है, उस लक्ष्य पर वक्त पर पहुंचेंगे। आपके अंदर आत्मविश्वास होगा, सेल्फ कॉन्फिडेंस होगा। छोटा भाई बहन परिवार के साथ मिलजुल कर रहेंगे, सपोर्ट मिलेगा एक दूसरे का। गुरु छठे भाव के स्वामी हैं तो थोड़ा सेहत को लेकर, डायबिटीज को लेकर ध्यान रखिएगा, मोटापे को लेकर ध्यान रखिएगा। सर्दियां चल रही हैं, ज़्यादा फालतू का चटपटा भोजन मत करिएगा।
आपकी पोजीशन बढ़ने वाली है, पिता का सम्मान बढ़ने वाला है। गुरु ग्यारहवें भाव को भी देखेंगे तो परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य कराएंगे। परिवार में दोस्तों यारों का साथ होगा, दोस्तों यारों की वजह से आपके कई बिगड़े काम बनेंगे। कोई दोस्त बता देगा कि भाई यहाँ पे जाकर ट्राई कर लो तो ये काम हो जाएगा, तो आप उसकी सलाह से वो काम कर लेंगे। आपकी नौकरी, आपके व्यापार में धन लाभ होने वाला है, प्रॉफिट होने वाला है। बहुत बहुत बढ़िया, ये समय सर्वोत्तम है, उत्तम है गोचर में। अब आपकी जन्म कुंडली में सितारे कैसे बैठे हैं ये आपकी जन्म कुंडली तय करेगी। यहाँ पर वक्त अच्छा है, लेकिन अगर आपकी जन्म कुंडली में सितारे कमजोर हैं तो भी आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो आपको अपनी जन्म कुंडली की जांच करानी होगी, अपने सितारों को सही करना होगा, सही तरीके से उसका उपचार करना होगा, तभी आपको रिजल्ट मिलेंगे, अन्यथा नहीं मिलेंगे। अगर कोई व्यक्ति बीमार है, अगर कोई व्यक्ति बीमार है और वो अगर डॉक्टर का इलाज ना ले तो सही नहीं होगा। आयुर्वेद का इलाज ले तो आयुर्वेद से सही हो जाएगा, लेकिन उसे खुद को दिखाना पड़ेगा। और जितना शरीर कमजोर होता जाएगा उतना वो व्यक्ति नीचे जाता जाएगा। ऐसे ही अगर आपकी जन्म कुंडली में सितारे कमजोर हैं, मान लीजिए किसी ने आपको कह दिया कि आपकी शादी 2024 में हो जाएगी, 2024 में आपकी नौकरी लग जाएगी, सही है, मैं भी यही बोल रहा हूँ, 2024 में आपकी शादी भी हो जाएगी, नौकरी भी लग जाएगी, लड़ाई झगड़े खत्म हो जाएंगे, ये बात मैंने भी बोली। लेकिन किनकी? उनकी जिनकी जन्म कुंडली में सितारे मजबूत होंगे, ग्रह अस्त नहीं होंगे, ग्रह शुभ ग्रहों से दृष्ट होंगे, ग्रह बुरे प्रभाव में नहीं होंगे, तब अगर शुभ है आपकी जन्म कुंडली में सितारे तो सब शुभ हो जाएगा। और जन्म कुंडली में सितारा कमजोर है तो ये वक्त अच्छा है, लेकिन आपकी कुंडली का वक्त खराब है तो खराब और सही मिलकर बहुत अच्छा समय नहीं लाते, फिर आपको रिजल्ट नहीं मिलता है। इस बात को समझिए। लोग कहते हैं हमने इस पंडित को दिखाया, उस पंडित को दिखाया, उसने कहा अच्छा है, उसने कहा अच्छा है, उसने कहा अच्छा है, लेकिन हमें मिला कुछ नहीं अच्छा। उसमें बहुत कुछ अच्छा देखना पड़ता है। इतनी आसानी से अगर सफलता मिलती होती तो फिर कोई परेशान होता ही नहीं। सफलता के लिए संघर्ष भी करना पड़ता है, सफलता के लिए अपनी जन्म कुंडली की जांच भी करानी पड़ती है, सफलता के लिए ज्योतिषी के द्वारा बताए गए उपायों को भी करना पड़ता है। आपका वक्त बहुत शानदार है तुला राशि वालों, कहीं पीछे मुड़कर देखने की आवश्यकता नहीं है तुला राशि वालों, आगे बढ़िए, अच्छा वक्त है। लेकिन अपनी जन्म कुंडली के सितारे को भी मजबूत बनाइए, तभी आएगा मजा। खुश रहिए, प्रसन्न रहिए। शुभ घड़ी का इंतजार था, वो शुभ घड़ी आ चुकी है। झूमिए, गाइए, आनंद में झूम जाइए, बढ़िया आपके जीवन में सुख आने वाला है।
और ये साल 2024 शनि का साल है, शनि और शुक्र की मित्रता है। तो मैं यही कहूँगा, कमेंट बॉक्स में लिख देना शनिदेव दे दो मनी, तो शनिदेव आपको मनी भी दे देंगे और गुरुदेव आपको धन भी दे देंगे, मान सम्मान भी दे देंगे, सब कुछ दे देंगे। तो अच्छा है, बहुत अच्छा है, लेकिन उनके लिए जिनकी कुंडली मजबूत है, सिर्फ उन्हीं के लिए अच्छा है। जो काम करेंगे उनके लिए अच्छा है, जो मेहनत करेंगे उनके लिए अच्छा है, जो सितारों को मजबूत बनाएंगे उनके लिए अच्छा है। धन दौलत प्यार इश्क मोहब्बत लग्जरी आपके जीवन में आ रही है। परदेश में जायदाद बन रही है, विदेश जाने का सुख मिल रहा है, आनंद का समय है। और आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव जरूर लिखिएगा। खुश रहिए, प्रसन्न रहिए। मेरी शुभकामनाएं हैं कि साल 2024 आपको खूब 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 तरक्की दे और आप आगे बढ़ते चले जाएं। महिला हो, पुरुष हो, बच्चे हो, छोटे हो, बड़े हो, साल 2023 में आपने हमें बहुत प्यार दिया, उसके लिए आप सबका शुक्रिया और ईश्वर का भी शुक्रिया। तुला राशि वालों, फिर कहूँगा, इस गोल्डन समय का इंतज़ार कर रहे थे, वो 1 तारीख से शुरू हो रहा है। पार्टी करिए, एंजॉय करिए, खुश रहिए, लेकिन जो भी करिए वो लिमिट पे करिए। नमस्कार।